जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य में द्विवेदी युग से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज अपनी ये क्लास होती है तो सभी लोगों के लिए यहाँ पर लाइक शेयर अवश्य कर लेना है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हिंदी उपन्यास कोश के संपादक कौन थे? 140 में आपके लिए चयन करना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और हिंदी उपन्यास कोश के रचयिता पूछा गया है, जिसके रचयिता कौन माने जाते हैं? लज्जाराम शर्मा हैं, प्रेमचंद हैं, या फिर गोपाल राय हैं, रामलाल वर्मा हैं, कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है 40 में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर तीन सही आंसर होगा, यानी कि गोपाल राय आपका सही आंसर होगा। गोपाल राय आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, सी वाला विकल्प अनिल जी, नीलम जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भाग्यवती बताना इस उपन्यास के उपन्यासकार कौन माने जाते हैं? 144 में चयन करना है कि सॉरी इकतालीस है, किशोरीलाल गोस्वामी, श्रद्धाराम फिल्लौरी, प्रेमचंद या ब्रजनंदन सहाय। 141 में आपके लिए बताना है भाग्यवती उपन्यास के उपन्यासकार कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा श्रद्धा राम फिल्लौरी। भाग्य पर श्रद्धा रखो, भाग्य पर श्रद्धा रखो, तो श्रद्धा से श्रद्धा राम फिल्लौरी, भाग्य से भाग्यवती, तो भाग्यवती उपन्यास माना जाता है श्रद्धा राम फिल्लौरी जी का। विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। अधखिला फूल किसका उपन्यास है? क्वेश्चन नंबर 142 आपसे यहाँ पर पूछा गया है। हरिऔध का है, किशोरीलाल गोस्वामी, लज्जाराम शर्मा या जयशंकर प्रसाद। अधखिला फूल बताइएगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया 142 और 42 का सही आंसर क्या होगा? अधखिला फूल बताना एक इनका उपन्यास माना जाता है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा <coughs> बयालीस में हरिऔध जी का रचना उपन्यास विधा की रचना मानी जाती है हरिऔध जी की। अधखिला फूल हरा है, अधखिला फूल कैसा है? हरा है, हरा से हरिऔध आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक सही आंसर है। लीलावती व आदर्श सती उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर 143 है, महत्वपूर्ण है, चयन कीजिएगा। गोपाल राम गहमरी है, लज्जाराम शर्मा है, जगमोहन सिंह है, किशोरीलाल गोस्वामी है। लीलावती व आदर्श सती ये उपन्यास विधा की रचनाएं मानी जाती हैं, किनकी रचनाएं हैं? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि रचनाएं मानी जाती हैं किनकी। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर होगा, किशोरी लाल आपका सही आंसर है। किशोरी लाल गोस्वामी जिन्होंने भी बताया विकल्प नंबर डी उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं, विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रेमचंद जी का प्रथम उपन्यास कौन सा है बताइएगा, चयन कीजिएगा।
सेवा सदन है, प्रेमा है, रूठी रानी है, निर्मला है। तो 144 में आपका क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिए। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है प्रेमचंद जी का जो प्रथम उपन्यास माना जाता है वह कौन सा माना जाता है, ये आपसे पूछा गया है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर आ रहा है कि प्रेमचंद का प्रथम उपन्यास जो माना जाता है 44 में सही आंसर होगा वह माना जाता है कौन सा, प्रेमा आपका सही आंसर होगा। प्रेमा आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर दो सही आंसर लगा दें 144 में। तो प्रेमचंद जी का प्रथम उपन्यास इनमें से जो है, इनमें से आपका प्रेमा सही आंसर होगा, विकल्प नंबर दो सही आंसर होगा। उपन्यास पत्रिका के संपादक बताना है, बताइएगा उपन्यास पत्रिका के संपादक कौन है, चयन कीजिएगा। सभी लोग बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या आ रहा है, तो आप सभी का बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर उपन्यास पत्रिका के संपादक। एक सौ पैंतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और पैंतालीस में सभी लोगों ने चयन किया है। क्या चयन किया है? विकल्प नंबर एक यानी कि एक में आपका किशोरी लाल गोस्वामी सही आंसर होगा। किशोरी लाल गोस्वामी आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर आपका जो एक है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला क्या पूछा गया है, यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छियालीस पूछा है कि उपन्यास को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अंग्रेजी ढंग का मौलिक उपन्यास कहा है या माना है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है और छियालीस में क्या होगा सही आंसर बताइएगा, चयन कीजिएगा। यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि एक सौ छियालीस में विकल्प नंबर तीन परीक्षा गुरु आप सभी का सही आंसर होगा। परीक्षा गुरु आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर यहाँ पर जो तीन है वह आप सभी का सही आंसर होगा, परीक्षा गुरु। कहानी कला किसका निबंध है? कहानी कला आपके लिए बताना है कौन सा यहाँ पर माना जाता है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, कहानी कला किसका निबंध माना जाता है और आप सभी का यहाँ पर सब सही आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। <coughs> सैतालीस में क्या है सही आंसर? सैतालीस में विकल्प नंबर दो प्रेमचंद होगा सही आंसर। कहानी कला आपका सही आंसर है। ये लाइव क्लास चल रही है अपनी एक सौ सैतालीस में आपका जो दो है वह आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, तो यहाँ पर आपका जो है रूठी रानी होगा सही आंसर यहाँ पर 144 में। प्रेमचंद जी का प्रथम इनमें से उपन्यास जो है रूठी रानी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। चवालीस का सी आपका सही आंसर है, तो बिल्कुल सही। सुधाल्य यहाँ पर विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर होगा। और आगे बढ़ते हैं तो आपका यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, ये तो प्रेमचंद जी का निबंध है। इलाहाबाद में हिंदी नाट्य समिति की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 148 में आपको चयन करना है। 148 का क्या होगा सही आंसर बताइए। 148 में आपका सही आंसर क्या होगा, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर 1908, 1910, 1915, 1909। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि इलाहाबाद में हिंदी नाट्य समिति की स्थापना किस वर्ष हुई, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है 148 में विकल्प नंबर डी सही आंसर है। 1909 में हुई थी, 1909 आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है उनचास की प्रिय प्रवास में कृष्ण के किस रूप को उभारा गया है? वह रूप आपके लिए बताना है, लोक रक्षक, नटराज, प्रेमी या फिर वात्सल्य। एक सौ उनचास में आपको चयन करना है। एक सौ उनचास का क्या होगा सही आंसर? टमाटर जी, मनोज जी, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं और प्रिय प्रवास में कृष्ण के किस रूप को उभारा गया है वह रूप बताना है। तो उनचास में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर आ रहा है, यानी कि लोक रक्षक आपका सही आंसर होगा। उनचास में लोक रक्षक होगा सही आंसर। विकल्प नंबर ए वाला जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? ये नारा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसिद्ध नारा माना जाता है। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान वाला ये नारा दिया था भारतेंदु, बालमुकुंद गुप्त, प्रताप नारायण मिश्र या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। एक सौ पचासवां क्वेश्चन है। 150 में अपन ने याद किया था हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, इस नारे का बहुत ही ज्यादा क्या है प्रताप है, प्रताप। तो इस नारे का क्या है? प्रताप है। तो प्रताप से प्रताप नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान नारा जो है प्रताप नारायण मिश्र ने दिया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निबंध का जन्म और नामकरण किस लेखक के साथ संबंधित किया जाता है, संबद्ध किया जाता है, ये आपके लिए बताना है। ग्रियर्सन, गिलक्राइस्ट, मानतेन, शेक्सपियर। एक सौ इक्यावन में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर बताइए। निबंध का जन्म और नामकरण किस लेखक के साथ संबद्ध किया जाता आ, आ, किया जाता है, ये आपसे पूछा गया है। इक्यावन में आपका तीन सही आंसर होगा। मानते हैं आपका सही आंसर है सी वाला विकल्प, सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस लेखक के गद्य विधान को आचार्य शुक्ल ने सायास अनुप्रास में गुथे शब्द गुच्छों का अटाला कहा है? तो ये आपसे पूछा गया है एक सौ बावन में। क्या पूछा है? किस लेखक के गद्य विधान को आचार्य शुक्ल ने सायास अनुप्रास में गुथे शब्द गुच्छों का अटाला कहा है? बालमुकुंद गुप्त, गोविंद नारायण मिश्र, माधव प्रसाद मिश्र, सरदार पूर्ण सिंह। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है एक सौ इक्यावन में आपका विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर, सॉरी बावन है, बावन में दो गोविंद नारायण मिश्र आपका सही आंसर होगा। गोविंद नारायण मिश्र आपका बी वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर होगा। सरदार पूर्ण सिंह के कुल कितने निबंध हैं? ये तो कई बार अपन ने पढ़ चुके हैं, इस क्वेश्चन को पूछा ही जाता है। सरदार पूर्ण सिंह के <coughs> कुल निबंध दस, छः, पाँच, पंद्रह है, ये चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से आपको चयन करना है। सरदार पूर्ण सिंह के कुल निबंधों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि वह मानी जाती है छः। कितनी मानी जाती है? छः। आपका यहाँ पर बी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। शिव शंभू का चिट्ठा किसकी गद्य रचना मानी जाती है? एक सौ चौवन में आपको चयन करना है। एक सौ चौवन का क्या होगा सही आंसर? शिव शंभू का चिट्ठा बताइएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एक सौ चौवन में बताना है और आप सभी लोगों ने कई बार पढ़ा है। यहाँ यहाँ पर दिए गए विकल्प बाल मुकुंद गुप्त। शिव शंभू के जो चिट्ठे हैं, चिट्ठे हैं जो उनको गुप्त में रखना है, गुप्त में, तो गुप्त से बाल मुकुंद गुप्त आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। शिव शंभू का चिट्ठा किस पत्र में प्रकाशित हुआ था? क्वेश्चन नंबर 155 है। 155 में आपको बताना है क्या होगा सही आंसर। भारत मित्र में, सरस्वती में, माधुरी में, जागरण में, और क्या होगा सही आंसर 155 में बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, चार विकल्प दिए गए हैं आपके। शिव शंभू का चिट्ठा किस पत्र में प्रकाशित हुआ था?
पचपन में विकल्प नंबर एक भारत मित्र आपका सही आंसर होगा। भारत मित्र आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अपनी ही दृष्टि अपने ही भाव किस विधा की प्रमुख विशेषता है? वह विधा आपको बताने हैं, कौन सी वह विधा है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कहानी विधा है, उपन्यास है, नाटक है, निबंध है, बताइए। छप्पन में अपनी ही दृष्टि अपने ही भाव किस विधा की प्रमुख विशेषता है? छप्पन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, ये निबंध विधा की रचना मानी जाती है। <coughs> विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है, अपनी ही दृष्टि अपने ही भाव निबंध विधा की रचना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे संतावन पूछा है, पुष्पांजलि किसके निबंधों का संग्रह है? बताइएगा। गुलेरी, पद्म सिंह, माधव प्रसाद मिश्र या गोविंद नारायण मिश्र। क्वेश्चन नंबर संतावन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, संतावन में आपके लिए चयन करना है, पुष्पांजलि जो है किसके निबंधों का संग्रह माना जाता है? बिल्कुल महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है प्रमोद जी और अनिल जी। तो आप सभी का यहाँ पर संतावन में जो सही आंसर है वह तीन होगा सही आंसर। संतावन में तीन होगा, यानी कि माधव प्रसाद मिश्र आपका सही आंसर है। माधव प्रसाद मिश्र जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है कि विजयानंद दुबे किस लेखक का उपनाम है? ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विजयानंद दुबे गोविंद नारायण मिश्र का, पद्मसिंह शर्मा, विशंभरनाथ शर्मा कौशिक या फिर अध्यापक पूर्ण सिंह। अंठावन में आपको चयन करना है। अंठावन में विजयानंद दुबे बताने किस लेखक का उपनाम है? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है अंठावन में क्या आ रहा है सही आंसर? विशंभरनाथ शर्मा कौशिक। विशंभरनाथ शर्मा कौशिक का विजयानंद दुबे इनका उपनाम माना जाता है। विकल्प नंबर आपका सी वाला जो विकल्प है वह यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर तीन। शिव शंभू का चिट्ठा के व्यंग्य लेख किसको आधार बनाकर लिखे गए? बताइएगा। एक सौ उनसठ में शिव सिंह सेंगर को, लॉर्ड, लॉर्ड हार्डिंग को, महावीर प्रसाद द्विवेदी को, लॉर्ड कर्जन को। तो एक सौ उनसठ में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? तो आप सभी का सही आंसर है यहाँ पर शिव शंभू का चिट्ठा के लेखक, सॉरी शिव शंभू चिट्ठा के लेख व्यंग लेख जो है किसको आधार बनाकर लिखे गए? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है उनसठ में विकल्प नंबर चार, यानी कि लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन आपका यहाँ पर सही आंसर है। शिव शंभू का चिट्ठा बाल मुकुंद गुप्त की रचना मानी जाती है। आचरण की सभ्यता ये रचना किन की मानी जाती है बताइएगा, चयन कीजिएगा। साठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, आचरण की सभ्यता महावीर प्रसाद द्विवेदी, सरदार पूर्ण सिंह, रामचंद्र शुक्ल या फिर पद्म सिंह शर्मा।
क्वेश्चन नंबर साठ है, चयन कीजिएगा, <coughs> क्या होगा सही आंसर। आचरण की सभ्यता पूर्ण मिली है, आचरण की सभ्यता पूर्ण है, पूर्ण से सरदार पूर्ण सिंह आपका सही आंसर है। इन्होंने सिर्फ छह निबंध लिखे हैं। इन्होंने सरदार पूर्ण सिंह ने छह निबंध लिखे हैं। कन्यादान निबंध के लेखक कौन माने जाते हैं बताइएगा। कन्यादान निबंध माना जाता है अध्यापक पूर्ण सिंह का, गोविंद नारायण मिश्र, महा माधव प्रसाद मिश्र या फिर बाल मुकुंद गुप्त। इकसठ में आपके लिए चयन करना है। कन्यादान जो निबंध है इसके लेखक कौन माने जाते हैं, एक सौ इकसठ में आपको चयन करना है। क्या होगा सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर भी ये वाला विकल्प है, अध्यापक पूर्ण सिंह आपका सही आंसर है। अध्यापक पूर्ण सिंह ये उन्हीं का ये निबंध माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा गया है, बासठवां क्वेश्चन है। क्या पूछा है, सुता पधा पराधे जनकस्य दंड, सुता पराधे जनकस्य कंड ये निबंध जो है किनका माना जाता है, इसके लेखक कौन माने जाते हैं। कृष्ण बिहारी मिश्र हैं, पद्म सिंह शर्मा हैं, श्याम सुंदर दास हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। एक सौ बासठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, बताइए। हाँ, सरदार पूर्ण सिंह और अध्यापक पूर्ण सिंह एक ही हैं, एक ही है, बिल्कुल एक ही है। ए, ए, और यहाँ पर आपका एक सौ बासठ में सही आंसर क्या होगा, एक सौ बासठ में आपका महावीर प्रसाद द्विवेदी सही आंसर है। डी वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है, महावीर प्रसाद द्विवेदी। कछुआ धर्म ये निबंध किसका माना जाता है? कछुआ धर्म निबंध अपन ने पढ़ा है, बहुत ही प्रसिद्ध निबंध माना जाता है। माधव प्रसाद मिश्र का, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का, जगन्नाथ चतुर्वेदी का या फिर बाल मुकुंद गुप्त जी का। कछुआ धर्म जो निबंध है ये माना जाता है किनका? तिरसठ में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो, यानी कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का। गुलेरी जी का ये निबंध माना जाता है। कछुआ धर्म, मारीची मोही कुंठाप, ये ये सभी जो निबंध हैं ये गुलेरी जी के माने जाते हैं। बी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। तुलनात्मक आलोचना के लिए निम्न में से कौन से निबंधकार प्रसिद्ध हैं? वह निबंधकार आपको एक सौ चौसठ में बताना है। बालमुकुंद गुप्त हैं, सुखदेव बिहारी मिश्र हैं, पद्मसिंह शर्मा हैं, श्याम बिहारी मिश्र हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौसठ आपसे यहाँ पर पूछा गया है। एक सौ चौसठ में क्या होगा सही आंसर? तुलनात्मक आलोचना के लिए निम्न में से कौन से निबंधकार प्रसिद्ध हैं? चौसठ में आपका तीन सही आंसर होगा, पद्मसिंह शर्मा। क्या होगा सही आंसर? पद्मसिंह शर्मा आपका विकल्प नंबर तीन जो है भाई आप सभी का सही आंसर होगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अधिकांश मनोवैज्ञानिक निबंध किस पत्रिका में प्रकाशित हुए हैं? वह पत्रिका आपको बताना है, प्रभा है या फिर नागरी प्रचारणी पत्रिका है, माधुरी है, इंदु है। एक सौ पैंसठ में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। चार विकल्प <coughs> यहाँ पर दिए गए हैं। आचार्य शुक्ल जी जो है, क्या होगा सही आंसर? लवली ठाकुर जी बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ में आपका सही आंसर आ रहा है, नागरी प्रचारणी पत्रिका होगा सही आंसर। नागरी प्रचारणी पत्रिका रामचंद्र शुक्ल के अधिकांश मनोवैज्ञानिक निबंध पूछा है किस पत्रिका में प्रकाशित हुए, तो नागरी प्रचारणी पत्रिका आप सभी का सही आंसर यहाँ पर होगा। कविता क्या है, किसका प्रसिद्ध निबंध? सबसे पहले तो यही पूछा जाता है कविता क्या है, किस विधा की रचना है, तो ये निबंध विधा की रचना। किन का निबंध है? महावीर प्रसाद द्विवेदी का, या फिर बाल मुकुंद गुप्त का, पद्म सिंह शर्मा का, या फिर रामचंद्र शुक्ल जी का। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछा गया है आपसे, कविता क्या है, निबंध किन का माना जाता है। तो क्वेश्चन है आपका महत्वपूर्ण और आंसर आपका डी वाला विकल्प जो है सही आंसर होगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल होगा सही आंसर। आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका छियासठ में डी सही आंसर है। कविता क्या है, निबंध प्रारंभ में किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ था? प्रारंभ में ये प्रकाशित हुआ था सरस्वती में, समालोचक में, सुदर्शन में, प्रभा में। एक सौ सड़सठ में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर सड़सठ का बताइए। कविता क्या है, निबंध जो है चयन कीजिएगा। कविता क्या है, निबंध प्रारंभ में किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ, ये पूछा है सड़सठ में, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक जो है आपका सही आंसर होगा। ये आप ये वाला जो है आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर एक सौ अड़सठ पूछा है, कवि और कविता कैसा गंभीर विषय है, कहने की आवश्यकता नहीं है, पर इस विषय की बहुत मोटी मोटी बातें बहुत मोटे तौर पर कही गई हैं। ये पंक्तियां किन की मानी जाती हैं, ये आपको चयन करना है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, श्रीधर पाठक, गुलेरी। एक सौ अड़सठ में आपको चयन करना है और एक सौ अड़सठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, क्या रहा है, ये रामचंद्र शुक्ल जी की पंक्तियां मानी जाती हैं। विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उनहत्तरवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि मारेसी मोई कुंठाब निबंध के लेखक कौन माने जाते हैं, बताइए क्या होगा सही आंसर।
मारेसी मोई कुंठाब निबंध जो है इसके लेखक माने जाते हैं माधव प्रसाद मिश्र, गुलेरी जी, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो आप सभी का सही आंसर है हरीश जी, शरद जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है एक सौ उनहत्तर में विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर चंद्रधर शर्मा गुलेरी। अब भी बताया था कछुआ धर्म, मारेसी मोई कुंठाब, ये सभी जो हैं गुलेरी जी के निबंध माने जाते हैं। लज्जा और गिलानी निबंध के लेखक कौन माने जाते हैं? एक सौ सत्तर में आपका सही आंसर क्या होगा? एक सौ सत्तर में सभी लोग चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। रामचंद्र शुक्ल हैं, बालमुकुंद गुप्त हैं, सुखदेव बिहारी मिश्र हैं, सरदार पूर्ण सिंह हैं, लज्जा और गिलानी। बताइएगा, चयन कीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है। और सत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सत्तर में जो एक है वह सही आंसर होगा। रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। लज्जा और गिलानी निबंध के लेखक रामचंद्र शुक्ल माने जाते हैं, बिल्कुल सही। चिंतामणि किसका निबंध संग्रह माना जाता है? चिंतामणि बताना है, श्याम सुंदर दास का है या फिर पद्मसेन शर्मा, जगन्नाथ दास चतुर्वेदी या फिर रामचंद्र शुक्ल। चिंतामणि बताना है। ये चार विकल्प दिए गए हैं। इकहत्तरवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। सभी लोग लाइक अवश्य करते जाइएगा, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक अवश्य कर लीजिएगा। और आप सभी का सही आंसर आ रहा है चिंतामणि। अपन ने कई बार ये निबंध संग्रह पढ़ा है। एक सौ इकहत्तर में आप सभी का चार सही आंसर होगा, यानी कि रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं, आचार्य शुक्ल जी, उन्हीं का ये निबंध माना जाता है। आचार्य शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, रामचंद्र शुक्ल का देहावसान किस वर्ष हुआ बताइए। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या होगा? एक सौ बहत्तर में बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है और एक सौ बहत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। तो आप सभी का सही आंसर है यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल का बताना है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सौ बहत्तर में तीन सही आंसर उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ अड़तीस आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे एक सौ तिहत्तर पूछा गया है।
हाँ बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। म्यू, म्यूनिसिपैलिटी के कारनामे किसकी ये निबंध रचना मानी जाती है, बताइए क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। रामचंद्र शुक्ल, माधव प्रसाद मिश्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर यहाँ पर बाल मुकुंद गुप्त। क्वेश्चन नंबर 173 आपसे यहाँ पूछा गया है और आप सभी का क्या होगा सही आंसर, बताइए क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और बिल्कुल सही 173 में 3 महावीर प्रसाद द्विवेदी आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 3 जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर। श्रद्धा भक्ति निबंध के लेखक कौन माने जाते हैं, 174 में आपको चयन करना है, बताइएगा। सभी लोग चयन करेंगे। माधव प्रसाद मिश्र हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, बालमुकुंद गुप्त हैं, श्याम सुंदर दास हैं। चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और क्या होगा सही आंसर, और आप सभी का सही आंसर है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। श्रद्धा भक्ति निबंध ये माना जाता है किनका, रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध माना जाता है। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर बी जो है आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन, हाँ साधना जी बिल्कुल, क्वेश्चन नंबर 175 पूछा गया अनिल जी, मजदूरी और प्रेम ये जो निबंध है किनका माना जाता है, 175 में आपका सही आंसर क्या होगा, अध्यापक पूर्ण सिंह, रामचंद्र शुक्ल, माधव प्रसाद मिश्र या फिर श्याम सुंदर दास। ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। 75वां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, मजदूरी और प्रेम जो निबंध है ये किनका माना जाता है। और आपको कई बार अपन ने इसको याद किया कि मजदूरी और प्रेम पूर्ण मिला, मजदूरी और प्रेम पूर्ण मिला तो पूर्ण से सर अध्यापक पूर्ण से आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर जो एक है वह आपका सही आंसर होगा। लाइक करते जाइए सभी लोग जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक कर लीजिएगा। और तुलनात्मक आलोचना का प्रवर्तक किसे माना जाता है, 176 में आपसे पूछा गया है, बताइए। तुलनात्मक आलोचना का जनक बताना है, मिश्र बंधु, रामचंद्र शुक्ल, माधव प्रसाद मिश्र या फिर पद्म सिंह शर्मा। तो आप सभी का यहाँ पर <coughs> सही आंसर क्या होगा, तो बिल्कुल सही आंसर है, तुलनात्मक आलोचना का प्रवर्तक किसे माना जाता है? टमाटर जी दिख रहा है मैसेज आपके तो दिख रहे हैं। तो एक सौ छिहत्तर में आपका सही आंसर है पद्मसिंह शर्मा आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जो है आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। समालोचना समुच्चय किसकी रचना मानी जाती है? एक सौ सतहत्तर में आपको चयन करना है। एक सौ सतहत्तर में मिश्र बंधु है, महावीर प्रसाद द्विवेदी, हरिऔध श्याम सुंदर दास, किनकी रचना मानी जाती है बताइए। और हाँ संजू जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। समालोचना समुच्चय जो रचना मानी जाती है ये मानी जाती है किनकी? क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, महत्वपूर्ण है, बी वाला विकल्प बहुत सारे लोग बता रहे हैं, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना मानी जाती है। किनकी? महावीर प्रसाद द्विवेदी। दो वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, हिंदी भाषा की उत्पत्ति रचना ये किनकी मानी जाती है? इसके लेखक आपके लिए बताना है कौन माने जाते हैं। श्रीधर पाठक हैं, पद्मसिंह शर्मा हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, बालमुकुंद गुप्त हैं। हिंदी भाषा की उत्पत्ति रचना के लेखक आपको चयन करना है और आप सभी का अठहत्तर में सही आंसर आ रहा है। ये रचना मानी जाती है किनकी? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की। द्विवेदी जी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर तीन सी यानी कि सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। तुलसीदास और उनकी कविता किसकी रचना मानी जाती है? एक सौ उन्यासी में आपको बताना है तुलसीदास और उनकी कविता। रामनरेश त्रिपाठी, रामचंद्र शुक्ल, श्रीधर पाठक या फिर सुखदेव बिहारी मिश्र। एक सौ उन्यासी में चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जाते हैं और जो भी यहाँ पर जो गलत कमेंट करता है तो उसको ब्लॉक कर दिया जाता है और फिर जो है कभी भी कमेंट नहीं कर पाती फिर। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या है? तुलसीदास और उनकी कविता किसकी रचना मानी जाती है? ए एक सौ उन्यासी में आप सभी का एक सही आंसर होगा राम नरेश त्रिपाठी। त्रिपाठी जी की रचना मानी जाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, पढ़ी अपन ने कई बार। प्रद्युम्न विजय व्यायोग नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? मैथिली शरण गुप्त हैं या फिर यहाँ पर श्रीधर पाठक हैं, हरिऔध हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, बताइए। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 180 में प्रद्युम्न विजय व्यायोग जो नाटक है इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो 180 का आपका तीन सही आंसर है, ये हरिऔध जी की रचना मानी जाती है। किनकी रचना मानी जाती है? हरिऔध जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर सी जो है वह आपका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर विकल्प नंबर तीन बताया है। रसज्ञ रंजन जो निबंध है ये किनका निबंध माना जाए? निबंध संग्रह है रसज्ञ रंजन।
हाँ संजू जी, रसज्ञ रंजन अपन ने पढ़ा है, ये पूछा जाता है किस विधा की रचना है। निबंध संग्रह श्याम सुंदर दास का, महावीर प्रसाद द्विवेदी का, बालमुकुंद गुप्त का, सरदार पूर्ण सिंह का। तो आप सभी का सही आंसर है कि ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जो हैं रसज्ञ रंजन के रचनाकार माने जाते हैं। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी, वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अखबार चुनार के संपादक कौन माने जाते हैं? एक सौ बयासी में आपको चयन करना है। बालकृष्ण भट्ट हैं, श्याम सुंदर दास हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं या फिर बाल मुकुंद गुप्त हैं। अखबार चुनार के रचनाकार <coughs> बताना है। सभी लोग चयन करिएगा और सभी लोग साथ में जो है लाइक भी करते जाइएगा जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किए हैं। बिल्कुल मिथिलेश जी, रूबी पाल जी, अखबार चुनार के संपादक पूछा गया है तो एक सौ बयासी में आपका बाल मुकुंद गुप्त होगा सही आंसर। बाल मुकुंद गुप्त आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी यहाँ पर पूछा गया है, हिंदी शब्द सागर के संपादक हैं कौन है, ये पूछा गया। हिंदी शब्द सागर के संपादक सुखदेव बिहारी मिश्र, माधव प्रसाद मिश्र, श्याम सुंदर दास या फिर पद्म सिंह शर्मा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी में आपको बताना है हिंदी शब्द सागर के संपादक पूछा है तो एक सौ तिरासी में आप सभी का सही आंसर है। तनु जी बिल्कुल आप सभी का यहाँ पर जोशी वाला विकल्प है भाई, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है श्याम सुंदर दास। कौन है? श्याम सुंदर दास आपका संपादक पूछा गया हिंदी शब्द सागर की, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है कालिदास की निरंकुशता किसकी गद्य रचना मानी जाती है? एक सौ चौरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और एक सौ चौरासी में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, सभी लोग चयन करिएगा, बताइए। कालिदास की निरंकुशता किसकी गद्य रचना मानी जाती है? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि ये तो महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना मानी जाती है। किनकी? महावीर प्रसाद द्विवेदी। विकल्प नंबर आपका डी वाला जो है, डी वाला विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। काश्मीर सुषमा किसकी काव्य रचना मानी जाती है? एक सौ पचासी में आपके लिए चयन करना है रामनरेश त्रिपाठी की, श्रीधर पाठक, भारतेंदु, महावीर प्रसाद द्विवेदी। एक सौ पचासी का आप सभी का क्या होगा सही आंसर? काश्मीर सुषमा की रचनाकार बताइएगा। इसी तरह से रोज जुड़िएगा, रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है और रोज सभी को इसी तरह से जुड़ना है। काश्मीर सुषमा जो काव्य रचना मानी जाती है वह मानी जाती है श्रीधर पाठक जी की। विकल्प नंबर आपका बी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो। गंगावतरण किसकी रचना मानी जाती है? गंगावतरण बताना है जगन्नाथ दास रत्नाकर, श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल या फिर श्रीधर पाठक, किनकी रचना मानी जाती है बताइए। गंगावतरण के रचनाकार पूछा है, छियासीवा क्वेश्चन है और छियासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। गंगावतरण तो मानी जाती है किनकी? जगन्नाथ दास रत्नाकर। रत्नाकर आपका विकल्प नंबर एक जो है रत्नाकर जी मुनि की रचना मानी जाती है गंगावतरण। समालोचक के संपादक पूछा गया, संपादक थे पद्मसिंह शर्मा थे, गुलेरी जी थे, श्याम सुंदर दास थे, अजय शंकर प्रसाद थे। सतासी में बताना है समालोचक जो है, समालोचक के संपादक पूछा गया है, बताइए बिंदु जी समालोचक के संपादक कौन थे? सतासी में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? बी वाला विकल्प होगा सही आंसर सतासी में, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। गुलेरी जी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जिन्होंने विकल्प नंबर दो चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा गया है एक सौ अट्ठासी, बिहारी और विजय देव नारायण शाही की तुलना द्वारा किस आलोचक ने तुलनात्मक आलोचना का प्रारंभ किया था बताइएगा। गुलेरी ने, पद्मसिंह शर्मा ने, बालमुकुंद गुप्त ने, प्रताप नारायण मिश्र ने। क्या होगा सही आंसर? बिहारी और विजयदेव नारायण शाही की तुलना द्वारा किस आलोचक ने तुलनात्मक आलोचना का प्रारंभ किया था? तो आप सभी का अठासी में विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा, पद्मसिंह शर्मा ने। पद्मसिंह शर्मा ने तुलनात्मक आलोचना का प्रारंभ किया था। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, हाँ बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर मिश्र बंधुओं के प्रिय कवि कौन माने जाते हैं? मिश्र बंधुओं के प्रिय कवि बताना एक सौ नवासी में बिहारी, पद्माकर, देव या घनानंद। मिश्र बंधु तीन भाई थे, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी, गणेश बिहारी, और इन्होंने जो है एक ग्रंथ लिखा था मिश्र बंधु विनोद। मिश्र बंधु विनोद जो है चार भागों में एक ग्रंथ लिखा था। और मिश्र बंधुओं के जो प्रिय कवि थे वह माने जाते हैं कौन? वह माने जाते हैं देव। देव आपका सही आंसर होगा, देव होगा सही आंसर। मिश्र बंधुओं के प्रिय कवि देव माने जाते हैं। पद्मसिंह शर्मा के प्रिय कवि माने जाते हैं कौन माने जाते हैं? केशव हैं, घनानंद हैं, देव हैं, बिहारी हैं। एक सौ नब्बेवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या होगा सही आंसर?
पद्मसिंह शर्मा जो हैं इनके प्रिय कवि जो माने जाते हैं नब्बे में कौन माने जाते हैं? तो देखिएगा मिश्र बंधुओं के माने जाते हैं देव और पद्मसिंह शर्मा के माने जाते हैं बिहारी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर जो चार है वह आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 91 है, निम्न में से कौन अपने समय में कवि सम्राट की उपाधि से विभूषित किए गए थे? कवि सम्राट की उपाधि दी गई थी किसके लिए? हरिऔध को, जयशंकर प्रसाद जी को, श्रीधर पाठक जी को, रामनरेश त्रिपाठी जी को, किनको दी गई थी ये उपाधि? तो आप सभी का सही आंसर होगा एक सौ इक्यानवेवा क्वेश्चन है और 91 में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर है। 191 में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर है, यानी कि हरिऔध जी जो हैं इनको कवि सम्राट की उपाधि से विभूषित किया गया था इनके समय में कवि सम्राट हरिऔध जी को। समालोचक पत्र कहाँ से प्रकाशित होता था? एक सौ बानबे में आपको चयन करना है। कानपुर से, जयपुर से, काशी से, लखनऊ से, कहाँ से प्रकाशित होता था समालोचक पत्र बताइए क्या होगा सही आंसर? क्वेश्चन महत्वपूर्ण दिया गया है, बानबेवा क्वेश्चन है और बानबे में आप सभी का सही आंसर है बी वाला विकल्प है, यानी कि ये प्रकाशित होता था जयपुर से। कहाँ से? जयपुर। आपका बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर है, जयपुर आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हिंदी नवरत्न के लेखक कौन माने जाते हैं? तिरानबेवा क्वेश्चन पूछा है। बीरबल हैं, परमानंद दास हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, मिश्र बंधु हैं। एक सौ तिरानबे में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? हिंदी नवरत्न के लेखक कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है हिंदी नवरत्न मिश्र बंधु की रचना मानी जाती है, बहुत ही प्रसिद्ध इनकी रचना मानी जाती है हिंदी नवरत्न। अन्वेषण और अनुसंधान परक आलोचना का विकास किस पत्र अथवा पत्रिका से माना जाता है? वह पत्र या पत्रिका बताना। नागरी प्रचारणी पत्रिका है, सरस्वती है, प्रताप है, सुदर्शन है, कौन सी है? चौरानबेवा क्वेश्चन है, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? अन्वेषण और अनुसंधान परक आलोचना का विकास किस पत्र अथवा पत्रिका से माना जाता है? तो आप सभी का यहाँ पर एक सही आंसर है नागरी प्रचारणी पत्रिका से। नागरी प्रचारणी पत्रिका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी की पहली आत्मकथा कौन सी मानी जाती है? आप बीती, अर्धकथा या फिर आत्मचरित या कल्याण मार्ग का पथक। देखिएगा यहाँ पर अर्धकथा नहीं अर्धकथानक होगा। अर्धकथानक, अर्धकथानक जो है ये मानी जा, अर्धकथा नहीं मानी जाती। अर्धकथा, अर्धकथा किन की मानी जाती है बताइए?
जो अर्धकथा है ये किन की मानी जाती है? आत्मकथा ही है अर्धकथा, लेकिन ये पहली आत्मकथा नहीं मानी जाती है। अर्धकथानक जो है वह मानी जाती है हिंदी की पहली आत्मकथा। बनारसी दास जैन जो है उनकी ये मानी जाती है 1641 में जिसका प्रकाशन हुआ था। अर्धकथा किन की मानी जाती है बताइए? अर्धकथा किन की है, इसके लेखक कौन माने जाते हैं? नगेंद्र, बहुत सही अनिल जी। अर्धकथा नगेंद्र जी की आत्मकथा है, अर्धकथानक बनारसी दास जैन की आत्मकथा है। तो इस प्रकार के जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे आज की क्लास में। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। बहुत सारे लोग अभी तक लाइक नहीं किए हैं, जल्दी से एक बार लाइक अवश्य कर लेंगे। और इसी तरह से रोज जुड़ना है आप सभी के लिए, रोज आपको ये लाइव क्लास लाई जाती है, तो सभी लोग इसी तरह से जुड़िएगा, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर लीजिएगा। शरद जी, साधना जी, निशा जी, रूबी जी और एम एस वर्मा जी, तन्मय जी, हरीश जी, भावना जी और संजू जी और बिंदु जी, कंचन जी, तनु जी, सुनैना जी, हेमलता जी, दीपक जी, गोलू जी, रीता जी, अनिल जी, स्टेटस वाई आर आर जी, अनंत जी, राजीव जी, बिंदु जी, सोनिका जी, अभिषेक जी, रुचि जी, प्रमोद जी, मुकनत जी, संजू जी, विशाल जी, प्रीति जी और सुनैना जी, साधना जी, हरीश जी, प्रमोद जी, इस्मा परवीन जी और अनंत जी, भावना कुमारी जी, मेधा जी, रूबी पाल जी, मिथिलेश जी, प्रीतमा जी, हेमलता जी, राखी जी, हर्षिता जी और अंजलि जी, रेणु पंडित जी, दीपमाला जी, नीतू जी, श्वेता जी, रुचि जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से जुड़िएगा, रोज आपके लिए विशाल जी एक क्लास लाई जाती है, तो इसी तरह से सभी को जुड़ना है। प्रवीण जी, कंचन जी, दीपमाला जी, मिथिलेश जी और दीपक पवार जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बिंदु जी, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। तो सभी लोग इसी तरह से जुड़े रहिएगा और लाइक से अवश्य करते रहिएगा और सभी को शुभ रात्रि। तो सभी के लिए उमेश जी, जय हिंद।